हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने ही चैनल पे। आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसी आसान सी टिप्स जिससे का प्रयोग करके आप आपकी टली हुई नाभि को सही जगह पे सेट कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद जानिए एक ऐसा छोटा सा उपाय जिससे टली हुई नाभि अपनी जगह सेट हो जाएगी। बहुत ज़्यादा परेशान है आजकल लोग नाभि खिसक जाने से, नाभि खिसक जाती है, दाएँ बाएँ चले जाती है, ऊपर नीचे चली जाती है, पेट को दर्द करती है, पेट का हाजमा ख़राब कर देती है, गैस बनाती है, पेट फुला देती है, कुछ लोगों का वज़न कुछ ज़्यादा बढ़ा देती है, कुछ लोगों का वज़न कम कर देती है। इस तरह की काफ़ी परेशानियाँ ऐसी हैं जो नाभि टलने की वजह से इंसान को सहनी पड़ रही हैं और आजकल बहुत से लोग नाभि टलने की वजह से परेशान हैं। तो इसके लिए हम एक अचूक उपाय बताना चाहते हैं। हाँ दोस्तों, ये बहुत ही सरल, सस्ता और घरेलू उपाय है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अरंडी का तेल लेना है। हाँ दोस्तों, ये अरंडी का तेल जो आसानी से हर एक दुकान पर उपलब्ध हो जाता है, किसी भी परचूनी की दुकान से या केमिस्ट से भी आप अरंडी का तेल ले सकते हैं। आपको क्या करना है दोस्तों, <coughs> अरंडी का तेल लेना है, उसे एक कटोरी में गर्म कर लेना है। अच्छे से जब तक उबल ना जाए उसे गर्म कर लेना है और गुनगुने तेल को यानी कि वार्म ल्यूक ऑयल को जब तक कि जो अपना तेल है वो बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो, ल्यूक हो, ऑयल थोड़ा थोड़ा गर्म हो, तब उसके तेल की मालिश पेट पर करनी है। उस पेट के पेट पर जो तेल की मालिश करेंगे उसे ऊपर से नीचे की तरफ नाभि की तरफ लाना है। चारों तरफ से उसे नाभि की तरफ लाकर नाभि में इस तेल की एक या बूंद डालकर दो मिनट तक उसे पुश करके रखना है और आप देखिए आपकी टली हुई नाभि सही जगह पर सेट हो जाएगी। ये पहले ही दिन आपको आराम मिलने लगेगा, पर फिर भी आप लगातार तीन दिन यह प्रयोग करें, इससे आपकी नाभि बिल्कुल सही जगह पे सेट हो जाएगी और आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। इसे गोला चढ़ने का प्रक्रिया भी कहते हैं। बहुत से लोग कहते हैं हमारा गोला चढ़ गया है, गोला उतर गया है, गोला साइड में चढ़ गया है। ये गोला जो होता है वो नाभि का अपनी जगह से हिलना ही होता है। तो जिन भी लोगों की नाभि हिल गई है या नाभि अपनी जगह से हट गई है या गोला चढ़ गया है, वो परेशान ना हो। अरंडी का तेल आसानी से मिल जाएगा, उसे केमिस्ट से या परचूनी वाले से लेकर आ जाएं, उसे गर्म करें। गर्म करने के बाद पेट पर ऊपर से नीचे की तरफ मालिश करें। नाभि में दो बूंद थोड़ा सा गुनगुना ल्यूक ऑयल डाल लें और उसके बाद उसे मसाज करें दस या पाँच मिनट के लिए और फिर ऐसा ही लगातार तीन दिन करें। आप देखेंगे गोला चढ़ने की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी, आपकी नाभि सही जगह पे सेट हो जाएगी। तो ऐसे प्रयोग कीजिए, स्वस्थ रहिए, हेल्दी रहिए, हमसे जुड़े रहिए और आपका ही चैनल है, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.